तो पिछले एपिसोड में हमने देखा कि जिंगचन यूनचन को भाग जाने के लिए कहता है। इस एपिसोड की स्टार्टिंग में यूनचन कहता है कि आज मैं तुम्हें नरक के दर्शन करवाऊंगा, तो होल्ड करना और जल्दी मत मर जाना। जिस पर जिंगचन कहता है कि इसे थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाओ, कहीं मैं सो ना जाऊं। ये सुनकर यूनचन जिंगचन के ऊपर हमला कर देता है, जिसका इम्पैक्ट वहाँ खड़े डिसेबल्स को भी हो रहा होता है। और ये सारी चीजें एल्डरलिन वाइट से देख रहे होते हैं। साथ ही वो यूनचन के हमले को देखकर घबरा जाते हैं, लेकिन वो किसी की मदद नहीं कर सकते, चाहे वो कल्टीवेशन के वेनरेबल रियलम में ही क्यों ना हो। एल्डरलिन कहते हैं कि बायांग एम्पायर में ज़ोमिंग डायनेस्टी सबसे पावरफुल फोर्स है। ज़ोमिंग डायनेस्टी और ज़ोजिंग डायनेस्टी के पावर के बीच जमीन और आसमान का अंतर है। और टीचर और जिंगयू भी जिंगचन के लिए परेशान होती हैं। तभी जिंगचन कहता है कि अब ये थोड़ा इंटरेस्टिंग हुआ, वैसे मैं एट लेवल मार्शल किंग से किसी भी चीज की उम्मीद नहीं रखता। ये कहकर वो अपनी कोर की पावर को इस्तेमाल करता है और तेजी से यूनचन के ऊपर पंचेस मारने लगता है, जिसकी वजह से यूनचन धीरे धीरे पीछे जाने लगता है। जिंगचन कहता है कि लगता है मैं अपनी लिमिट तक पहुंच चुका हूँ, मुझे जल्दी से इसे खत्म करना होगा। और जिंगचन की पंचेस को देखकर यूनचन उसे मॉन्स्टर कहने लगता है। साथ ही वो सभी डिसेबल्स भी ये देखकर हैरान होते हैं और उसे डीमन लॉर्ड से और गॉड से कंपेयर करने लगते हैं। तभी यूनचन झटके से पीछे हो जाता है और कहता है कि ये नामुमकिन है, जिस पर जिंगचन कहता है कि कुछ भी नामुमकिन नहीं होता है और अब अपने अंत से मिलो। ये कहकर वो पलक झपकते ही जिंगचन के सामने आ जाता है, जो देखकर यूनचन हैरान हो जाता है। तभी जिंगचन डीमन लॉर्ड के पिलर को निकालता है। डीमन लॉर्ड के पिलर को देखकर यूनचन कुछ समझ पाता उससे पहले जिंगचन उस पिलर को यूनचन के सीने के आर पार कर देता है। जिंगचन की इतनी स्पीड और इतनी पावर को देखकर वहाँ खड़े सभी लोग हैरान हो जाते हैं। उस अटैक की वजह से यूनचन के मुंह से ब्लड बाहर आता है और वो खांसते हुए जिंगचन के कंधे पर गिर जाता है। साथ ही वो जिंगचन से कहता है कि मैं तुमसे वापस से, वो कुछ आगे कहता उससे पहले उसकी मौत हो जाती है। इसे देख रहे सभी लोग हैरान होते हैं। आज तीन प्रिंस हार चुके हैं, जिनमें से दो की मौत हो चुकी है और एक पूरी तरीके से घायल है। आज हमने कई डायनेस्टी को खत्म होते हुए देखा है और हम इस चीज के गवाह हैं। और फर्स्ट प्रिंस जैसे ही होश में आता है और उसे समझ में आता है कि ये सब क्या हो गया, वैसे ही वो गुस्से और सदमे से अंदर तक हिल जाता है। लेकिन वो चाहे जितना ही गुस्सा हो ले, अब वो किसी भी चीज को बदल नहीं सकता। सेकंड प्रिंस भी खामोश खड़ा होता है। वो कुछ कहना तो चाह रहा था, लेकिन उसकी आवाज नहीं निकल रही होती है। तभी टीचर पीछे से चिल्लाते हुए कहती है, जिंगचेन जल्दी करो और भाग जाओ। फिर टीचर उसके पास आ जाती हैं और उससे कहती हैं, क्या कर रहे हो, जल्दी करो और भाग जाओ कि इससे पहले डायनेस्टी के तीन सबसे स्ट्रांग लोग आ जाएं। जिस पर जिंगयू भी मन में कहती है कि ये सही कह रही हैं, तुम्हें यहाँ से भाग जाना चाहिए। अगर वो लोग यहाँ आते हैं तो ये तुम्हारे लिए बुरा होगा। तभी तियानी भी कहती है, यहाँ खड़ी मत रहो, अब ये जगह तुम्हारे लिए सेफ नहीं है, तो जल्दी करो और यहाँ से चले जाओ। जिंगचन थम्स अप करता है और एक क्रिंजी सी स्माइल देते हुए कहता है कि ये ठीक है, मैं ब्रिज को पार कर लूंगा तो मैं यहाँ से चला जाऊंगा। तभी फर्स्ट प्रिंस चिल्लाते हुए कहते हैं कि मजाक करना बंद करो और भागने के बारे में सोचना भी मत। तुमने लिंग को घायल कर दिया है, यहाँ तक कि तुमने झाओ और यूनचन को मार डाला है। क्या तुम्हें पता भी है कि तुमने डायनेस्टी के लिए कितनी बड़ी परेशानी खड़ी कर दी है? इससे एंटायर डायनेस्टी भी खत्म हो सकती है। अब तुम इससे दूर नहीं भाग सकते। जिंगचन कहता है, मुझे नहीं पता और मुझे जानना भी नहीं है। ये कहकर वो अपनी रियल अपीयरेंस को दिखाता है और आगे कहता है, अगर तुम डरते हो तो भाग जाओ, लेकिन कायरों की तरह रोना बंद करो।
जिंगचन के रियल अपीयरेंस को देखकर फर्स्ट प्रिंस डर जाता है। जिंगचन उसे इग्नोर करते हुए आगे बढ़ जाता है और मन में कहता है, मुझे शांत होना होगा, मैं भी उसे मार नहीं सकता और मुझे अपनी फैमिली को भी प्रोटेक्ट करना है। तभी बायंग अंपायर के प्रिंस यून के आने की घोषणा होती है, जिससे सभी लोग गेट की तरफ देखने लगते हैं और जिंगचन भी अपनी तिरछी नजरें करके गेट की तरफ देखने लगता है। तभी हमें बताया जाता है कि मॉर्टल वर्ल्ड को फाइव होली डोमेन्स में बांटा गया है और जाओजेंग डायनेस्टी नाइन होली लैंड में स्थित है। लेकिन एम्पायर भी सबसे पावरफुल नहीं है, क्योंकि उसके ऊपर भी एसन कल्टीवेटर्स हैं जो कि एम्पायर से भी पावरफुल है। लेकिन बायंग एम्पायर यहाँ सबसे पावरफुल होगा, जिसने क्रूर एसन ब्लड लाइंस को निकाला है। फिर सेकंड प्रिंस कहता है कि कुछ लोग ऐसा भी कहते हैं कि बायंग एम्पायर का एक छोटा सा भी आदमी पूरी डायनेस्टी को खत्म कर सकता है। और वो तीनों प्रिंस अपनी क्लास को लो कर कर प्रिंसेस जिंगयू की बर्थडे पार्टी पर शामिल होने के लिए आए थे। अफवाह ये भी है कि जिंगयू का समर्थन एक स्ट्रॉन्ग फोर्स करती है, जो कि बायांग एम्पायर इंपीरियल कैपिटल की एसन फैमिली है। ऐसा लगता है कि प्रिंसेस जिंगयू की फोर्स बायांग अंपायर से आती है, वरना बायांग अंपायर के पांच बड़े क्लैन यहाँ पर क्या करेंगे। फिर सेकंड प्रिंस जिंगचन को आगे दिखाता है, जहाँ से दो लोग चलते हुए आ रहे होते हैं। सेकंड प्रिंस आगे कहता है कि बायांग अंपायर लेडी जिंगयू को बधाई देने के लिए आया है, जिन्हें देखकर जिंगचन भी सोच में पड़ जाता है और उनके ऑरा से उसे पता चल जाता है कि वो दोनों इससे कई ज्यादा पावरफुल हैं। फिर वो बंदा जिंगचन को इग्नोर कर जिंगयू के पास आ जाता है और जिंगयू से कहता है, प्रिंसेस जिंगयू, मैं किंजुआ, आपके जन्मदिन पर मैं आपको बधाई देता हूँ, आपकी खूबसूरती हमेशा ऐसे ही बनी रहे। जिंगयू कहती है कि आप बायांग अंपायर के ये क्लैन से हैं, जिस पर किंजुआ रूटलेस तरीके से पूछता है क्या लेडी जिया युंग जाओजेंग डायनेस्टी में अच्छा कर रही हैं, जिस पर जिंगयू कहती है आपको उनके बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, मदर अच्छा कर रही हैं। किंजुआ कहता है ठीक है ठीक है, वैसे भी एक दिन ये सब मेरा होगा, मैं यहाँ सिर्फ आपको जन्मदिन की बधाई देने के लिए नहीं आया हूँ। एम्परर ने मुझे आपको कुछ बताने का आदेश दिया है। कुछ दिन पहले इंपीरियल कैपिटल के सेकंड प्रिंस ने रिक्वेस्ट किया कि एम्परर जिया क्लैन के लिए शादी का प्रस्ताव रखें, मतलब जिया यून की डॉटर। और यही वजह है कि मैं इस पार्टी में आया हूँ। मुझे लगता है कि आप समझ रही हैं कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। जिस पर जिंगयू कहती है ये कैसे हो सकता है। क्विंजुआ कहता है तुम्हें पता होना चाहिए कि इंपीरियल कैपिटल का सेकंड प्रिंस क्या दर्शाता है। जिया क्लैन ने भी दबाव में इस पर एग्री कर दिया है और तुम्हारी मदर ने भी इस पर सहमति दिखाई है। उनके पास ये बताने का दिल नहीं है। जिंगयू चिल्लाते हुए कहती है कि ये नामुमकिन है, जिया क्लैन इस पे कभी सहमत नहीं होगा। जिस पर किंजुआ कहता है क्या आप अभी तक सच्चाई को अपनाने के लिए तैयार नहीं हैं? मैं इसकी उम्मीद बिल्कुल भी नहीं कर रहा था कि ये बात इस पर आकर रुक जाएगी। वैसे मेरे पास ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, आप मेरी टाइप की हैं, लेकिन सेकंड प्रिंस आपको पसंद करता है। वो जो चीज़ चाहता है उसे हमेशा पा ही लेता है, चाहे वो खिलौना कितना भी कीमती क्यों ना हो। हमेशा से यही चलता आ रहा है। और ये सारी चीज़ें जिंगचन खड़ा होकर सुन रहा होता है और यहीं पर ये एपिसोड समाप्त हो जाता है।